Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज जो पहला आर्टिकल हम कवर करने वाले हैं, ये वाला आर्टिकल बिजनेस लाइन में पब्लिश हुआ है। आप देख सकते हो ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर को पब्लिश हुआ है। प्रीमियम कैटेगरी का आर्टिकल है और RBI right in reining into usurious micro lending. तो इस आर्टिकल को हम पूरा समराइज करने वाले हैं और इसको डिटेल में पढ़ने वाले हैं। ये मैंने आज आपको इसलिए दिखाया है कुछ लोगों ने कमेंट सेक्शन में कहा था कि सर आर्टिकल भी दिखाया करो कि कौन सा आर्टिकल आप कवर कर रहे हो, ठीक है। तो लेट्स बिगिन, अब लेक्चर शुरू करते हैं और देखते हैं कि इस आर्टिकल में है क्या। और इसके ऊपर ना ऑलरेडी मैंने अभी एक आर्टिकल कवर किया था, अभी थोड़े दिन, मतलब एक दो दिन पहले ही इनफैक्ट, ठीक है। एक, एक एक्शन लिया आरबीआई ने और उसके ऊपर ही अब लगातार बैक टू बैक आर्टिकल आ रहे हैं। तो न्यूज़पेपर को अगर आप फॉलो करोगे ना तो आप एक चीज देखोगे कि इनमें ना पैटर्न नजर आएगा आपको, जो कि बहुत अच्छी चीज है। कोई अगर इसको फॉलो करता है ना, जैसे सीरियल्स किस तरह से होते हैं कि भाई आप लगातार एक कोई इंसिडेंट हुआ सीरियल में तो उससे रिलेटेड रिलेटेड ही चीजें चलती रहती हैं पाँच छह दिनों तक। वैसे यहाँ पर भी ऐसे ही होता है, कोई एक चीज होती है, एक्शन होता है, फिर उसके पॉजिटिव नेगेटिव ऐसे ही पब्लिश होते रहते हैं, तो वो अपने लिए अच्छा होता है, जिससे आप दोनों साइड का ओपिनियन बना सकते हो। लेट्स बिगिन. तो पहली चीज आप देखो, ये आरबीआई ने अभी अभी एक्शन लिया था जो मैंने पढ़ाया था आपको कि चार एनबीएफसीज थे जिनको इन्होंने सीज किया था, डिसिस्ट किया था, कहीं ना कहीं उनकी लेंडिंग एक्टिविटीज को रोका था, राइट, जिसकी वजह से वो मन्नापुरम का स्टॉक भी काफी ब्रेक हुआ था। मेरे से लोगों ने पूछा भी कि सर मन्नापुरम का स्टॉक क्यों ब्रेक हो रहा है, क्योंकि वो आशीर्वाद वाले से लिंक था, दैट्स द रीजन वाई उनको आ, कहीं ना कहीं आ, ये, और चूंकि इस पे ये न्यूज आ गई, वॉल्यूशन का इशू आ गया, तो that is the reason why वो वाला स्टॉक पूरा ब्रेक डाउन हो गया था, ठीक है। अब ये वाला हमने देख लिया, two of the affected NBFCs micro finance company while the other two were the retail. और मैंने यहाँ पे बताया भी था कि जिसमें से चार कंपनीज में से दो कंपनीज ऐसी थी जो माइक्रो फाइनेंस वाली कैटेगरी में आती है, जबकि दो कंपनीज होती है वो रिटेल और एमएसएमईज में आती है, राइट। अब ये रीजन दिया क्यों था आरबीआई ने, क्या रीजन था इसके पीछे? तो पहला तो ये था कि आरबीआई ने नॉन कॉम्प्लायंस कहा था कि ये जो है ये कहीं ना कहीं अपने एसेट क्वालिफिकेशन क्लासिफिकेशन के नॉर्म्स को फॉलो नहीं कर रहे, कहीं ना कहीं प्रॉपर डिस्क्लोजर्स नहीं कर रहे और लोन की प्राइसिंग की प्रैक्टिसेस को सही तरह से फॉलो नहीं कर रहे, जिसकी वजह से आरबीआई की एक्सपेक्टेशंस मीट नहीं हो रही, फेयर लेंडिंग प्रैक्टिसेस नहीं हो रहे। तो काफी सारे रीजन साइट किए गए थे इसको रोकने के लिए, राइट, कि आप अभी रोक दो। बट इस एक्शन के ऊपर कहीं ना कहीं मिक्स्ड ओपिनियन निकल कर आया। मिक्स्ड ओपिनियन का मतलब ये regulatory action has been viewed some of the harsh. कुछ लोगों ने इसको हार्श की तरह देखा कि भाई काफी हार्श डिसीजन लिया गया और कहीं ना कहीं उनको रोक दिया गया, उनको लेंडिंग को रोक दिया गया। ऑन द अदर साइड कुछ को लगा कि बहुत सही किया भाई, बहुत अच्छा किया, आरबीआई बहुत ही विजिलेंट है कहीं ना कहीं इस चीज को लेकर के। तो और आप भी बताना कमेंट सेक्शन में कि आपको क्या लगता है कि आरबीआई ने ये सही डिसीजन लिया, गलत लिया, क्या एग्रेसिव है आरबीआई, क्या हार्श है, कैसे आप इसको देखते हो, राइट। तो और कई लोगों का मानना था कि न्यू एज लेंडर्स के साथ ये ज्यादा किया जा रहा है, उनको एक छोटे से भी गलती पकड़ी जाती है तो आरबीआई कहीं ना कहीं उनको रोक देता है, कुछ ना कुछ इस तरह का इशू उठाता है, राइट। अब इसमें क्या इंपॉर्टेंट चीज है ये आर्टिकल बात करता है, तो वो कहते हैं कि यहाँ पे क्लैरिटी होना बहुत जरूरी है। तो prior to March 2022 there was a clear cap on the micro finance loan interest rates. अगर आप देखोगे 2022 से पहले जो था वो प्रॉपर कैप्स बने हुए थे माइक्रो फाइनेंस के इंटरेस्ट रेट के, बट आरबीआई ने इन सभी कैप्स को रिमूव कर दिया।
ठीक है, और लेंडर को कहा कि not to charge usurious rate. Some of the NBFCs have been reported to charge over 40% of the interest with additional fees. अब आप देखो, आपने कैप थी, ठीक है, आपने खुद ही वो कैप हटा दी। अब जब कैप हट गई तो क्या हुआ, एनबीएफसी को मौका मिल गया। वो तो चाहते हैं उनको प्रॉफिट बने, उनको प्रॉफिट ही तो नहीं बनता, उनके बिजनेस मॉडल में उनको प्रॉफिट बनता क्या है, यही तो उनका चैलेंज है। तो उन्होंने क्या किया, 40% से भी ज्यादा इंटरेस्ट रेट चार्ज करने लग गए, एडिशनल फीस ऐड कर दी, बहुत सारे डिसरेगुलेशन शुरू कर दिए। तो आपने खुद ही कहते हैं ना लोगों को ढीला छोड़ दिया। जब आप ढीला कर दोगे तो ऑब्वियसली कहीं ना कहीं दिक्कत तो आएगी ना। The article suggests that the RBI might need to be reinstate. और अब ये आर्टिकल क्या कहता है, आर्टिकल कहता है यार दोबारा रीइंस्टेट कर दो भाई, जो आपने पहले जो लगा रखा था माइक्रो फाइनेंस के ऊपर कि भाई इन पे कुछ कंट्रोल रहना चाहिए, कुछ इनके ऊपर काबू रखना चाहिए, तो वो कहीं ना कहीं आपको दोबारा करना चाहिए। आर्टिकल यही कहता है। एम्बिग्यूटी क्या है आरबीआई के सामने, तो आरबीआई के सामने क्या है कि it is unclear whether RBI is concern over high rates, क्या आरबीआई हाई रेट से परेशान है only for micro finance company और it extends to all the loan types. क्या ये सिर्फ माइक्रो फाइनेंस कैटेगरी में ही लोन के ऊपर आरबीआई परेशान है कि सभी लोन के टाइप पर कहीं ना कहीं इसको लेकर परेशान है? RBI argues that the broad cap on the all loan rates may introduce a moral hazard. अब वो ये कहता है कि अगर आप एक ब्रॉड कैटेगरी भी बना देते हो, ब्रॉड कैप लगा देते हो, तो कहीं ना कहीं एक मॉरल हो जाएगा जिसको कि कहीं ना कहीं कंपनीज भी फॉलो करेंगी। Borrowers use loan for speculating high risk, और इसमें से कहीं ना कहीं फिर जो ये हाई रिस्क ले लेती हैं ये कंपनीज या इन्वेस्टर ले लेता है कहीं ना कहीं, वो भी कहीं ना कहीं कंट्रोल में आ जाएगा। इंपैक्ट बॉन्ड मार्केट पे क्या पड़ रहा है, ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है इस आर्टिकल का, क्योंकि ये कई बार क्वेश्चन के फॉर्म में आ जाता है कि इस चीज का कोई भी एक्शन लिए आरबीआई, उसका बॉन्ड मार्केट पे क्या इंपैक्ट पड़ रहा है। तो बॉन्ड इंपैक्ट पे ये इंपैक्ट पड़ रहा है कि it will affect NBFCs that will raise funds through retail bond. कोई भी जो एनबीएफसीज रिटेल बॉन्ड के थ्रू मार्केट से मनी रेज करती थी, कहीं ना कहीं उसमें दिक्कत आएगी, क्योंकि जो लोग इसमें इन्वेस्ट करते थे उनके मन में डर आ जाएगा कि भाई एनबीएफसी की स्टेबिलिटी पे थोड़ा ना कुछ ना कुछ डाउट है, इन पे तो कभी आरबीआई रिस्ट्रिक्शन लगा देते हैं, वो कुछ हो जाता है। तो लोगों का जो कॉन्फिडेंस है वो कहीं ना कहीं कमजोर पड़ता है, वो भी तब जब एनबीएफसी एक नेसेंट स्टेज पर है। एनबीएफसी ऐसा तो है नहीं कि एकदम फ्लरिश कर रहा है, ठीक है, ज्यादातर जो कंपनीज में ऑपरेट कर रही है उनका बिजनेस मॉडल स्टेबल नहीं है, उनको प्रॉफिट नहीं बनता है, तो इन्वेस्टर का कॉन्फिडेंस कहीं ना कहीं ब्रेक होता है, ठीक है, और इससे कहीं ना कहीं बॉन्ड मार्केट को इफेक्ट पड़ेगा। RBI needs to consider all these implication and that's the reason why article कहता है कि इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए कि भाई सिर्फ एक चीज नहीं है, right, it's like a pack of cards. Pack of cards में क्या होता है, आप एक कार्ड गिराओगे सारे कार्ड्स गिरने शुरू हो जाते हैं, राइट। तो अगर आप कुछ भी एक्शन ले रहे हो तो आपको ये समझना चाहिए कि उसका लॉन्ग टर्म इंप्लीकेशन क्या हो सकता है, राइट। तो I hope आपको मजा आया होगा ये आर्टिकल समझने में, और अगर आप इस सीरीज को फॉलो कर रहे हो तो आपको डेफिनेटली मजा आएगा, क्योंकि इसमें ऑलरेडी हमने कुछ पढ़ा दिया है और आप उसी को फॉलो कर रहे हैं। तो अगर आप इस सीरीज को फॉलो करोगे, इस प्लेलिस्ट को फॉलो करोगे, तो हम सारे सारे आर्टिकल्स जो हमारे पब्लिश हो रहे हैं सबको यहाँ पे कवर करते जाएँगे और आपकी अच्छी तैयारी हो सकती है बहुत ईजिली। और ये बहुत शॉर्ट वीडियोस हैं, राइट। इसका पीडीएफ भी मैं अपने telegram चैनल पर डाल दूँगा, आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप मेरे सारे नोट्स को डाउनलोड करना चाहते हो तो नोट्स मास्टर प्लान ज्वाइन कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो।